The cards Barry Payne द्वारा लिखित ये कहानी आज हम हिंदी में देखने जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और चलिए देखते हैं। ये देखिए, यहाँ पे बैरी है और एलिजा उनकी वाइफ भी है। दोनों में बहुत ज़ोरदार झगड़ा हुआ था विजिटिंग कार्ड के लिए। उनके पास विजिटिंग कार्ड नहीं था और बैरी चाहते थे कि वो विजिटिंग कार्ड का ऑर्डर दे चुके हैं, लेकिन एलिजा जो है वो उनसे बोलती है, मैंने कभी सपने में भी सोचा नहीं था कि ऐसी वाली चीज़ तुम मुझे बिना पूछे कर लोगे। तो एलिजा बोलती है, रियल में उसका जो गुस्से से बोलना था वो रियल जायज़ था, लेकिन बैरी कहाँ सुनने वाले थे। बैरी ने तो उनको कहा कि देखो, मैंने ऑलरेडी विजिटिंग कार्ड के लिए, मैं तो अब एक दिन और दूसरा दिन बिल्कुल नहीं करूँगा, मैंने ऑलरेडी ऑर्डर दे दिया है। तो एलिजा बोलती है, इसका यूज़ क्या है, ना ही हम किसी कॉल करते हैं, ना ही कोई हमसे कॉल करना चाहता है, तुम्हें पता है ये विजिटिंग कार्ड। तो बैरी बोलते हैं कि देखो, मैंने फिफ्टी मतलब पचास ऑलरेडी ऑर्डर कर दिए हैं एनोड के पास। तो एलिजा बोलती है उसमें से हंड्रेड तो यूज़ में बिल्कुल नहीं आने वाले हैं। तो वो जो है हैरी, वो बोलते हैं तुम ना काउंट मत किया करो, देखो जो दिया है वो किया है वो करो। देखो मैरिड लोग तीन तरह के कार्ड यूज़ करते हैं, एक जो है वो हस्बैंड के लिए, एक वाइफ के लिए और हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए। तो ऐसे मैंने तीन तरह के जो फिफ्टी फिफ्टी मतलब वन हंड्रेड फिफ्टी टोटल हमारे पास कार्ड्स आ जाएंगे दोनों के मिलके। और वो वहाँ से घर से थोड़ी देर के डिस्टेंस पे चलते जाते हैं। उन्होंने ऑलरेडी ऑर्डर कर दिया था एमरॉल्ड नॉल के एक आदमी के पास जो प्रिंटिंग चलाता है उनको। तो वो ऑलरेडी चलते ही चलते वो जो एमरॉड है उसके प्रिंटिंग प्रेस की तरफ चल के जा चुके थे और वो मन ही मन में सोच रहे थे कि मैं ये लोगों को दूंगा करके। तो एमरॉड जो है वो ऑलरेडी कार्ड जो है वो छाप रहा था और वो उनका वेट ही कर रहा था। कार्ड्स जब देखे हैं बैरी ने, ओ जैसे मैंने बोला था वैसे ही तुमने बिल्कुल देखो, बहुत फॉर्मल है, ज़्यादा कुछ डेकोरेशन नहीं है, बहुत ही साफ सुथरे है, क्लीन है, नीटली है, प्रिंटिंग भी बहुत अच्छे से हुई है। अब आ, जो कुछ थोड़ा सा सूखने के लिए रखा जाता है वैसे तो ये बैरी के लिए ऐसे लग रहा था ये कार्ड नहीं है, वो उनका सेल्फ रिस्पेक्ट है। और उसी इवनिंग को उन्होंने क्या किया, एक बॉक्स में एक जो विजिटिंग कार्ड था वो पैक किया और बहुत सारे अच्छे से अच्छे से गार्डन के फ्लावर्स लिए थे उसको, और एक कार्ड वहाँ पे रख दिया और उसके ऊपर रख लिख दिया with kindest love from Mister and Missus Barry Payne. तो एलिजा की जो मम्मा है, एलिजा मतलब उनकी वाइफ, वाइफ की जो मम्मा है मतलब उनकी सासू माँ, सासू माँ को उन्होंने दिया। सासू माँ ने जब देखा तब वो सोचने लगी, ओहो मेरे जवाई राजा ने ये क्या कार्ड के ऊपर बहुत सारा अननेसेसरी पैसा खर्चा कर दिया है। मैं एक काम करती हूँ, एलिज़ा को फाइव शिलिंग जो है पैसे पार्सल के साथ भेज देती हूँ, उसमें तीन पाउंड्स का बिल होगा जो खाने की चीज़ होती है, और एक नाइस एप्रोन, मतलब जो कुकिंग के लिए बनाते हैं वो वाला आ, हम पहनते हैं वो वाला एप्रोन उन्होंने दे दिया। तो बैरी मनी मन में सोच रहे थे कि मैंने जो किया है वो सही किया था ना। उन्होंने क्या किया, थोड़े से अपने पॉकेट में रख लिए, थोड़े से अपने पास में, और बाकी जो बचे हुए थे वो उन्होंने ड्रॉवर में रख दिए थे। थोड़े दिनों के, मतलब थोड़े हफ्तों के बाद जब वो एलिज़ा को बता रहे थे कि देखो नंबर फोर्टीन जो हमारा रोड है, हाँ वहाँ पे पॉपवर्थ कुछ लोग रहने के लिए आ चुके हैं, क्या तुम उन्हें जानती हो? तो वो हाँ, तो जो बैरी है वो बोलते हैं कि ओ, उन्हें देखो मैंने सुना है कि वो वहाँ पे जल्दी ही शादी होने वाली है, तो तुम एक काम करो, ये जो मेरे जो कार्ड्स है वो वहाँ पे जाके तुम ये कार्ड्स दे दो। कौन से कितने कार्ड देने पड़ेंगे मुझे? एलिज़ा पूछती है। देखो एक ही टाइप के और घर के हर सदस्य के हाथ में मेरा कार्ड पहुंच जाना चाहिए, उन्होंने ऐसे बोला। अब मुझे कैसे पता चलेगा कितने आदमी हैं वहाँ पे? एलिज़ा ने उनसे पूछा। देखो ये जो शॉप है वहाँ पे जाके, जो वहाँ से किराना लेते हैं वहाँ पे जाके उनसे पूछो कि वहाँ पे कितने आदमी हैं करके, दुकानदार से पूछो। तो एलिज़ा बोलती है कि चलो ठीक है, उसी दिन दोनों मिलके जाते हैं और उसी दिन पूछते हैं। तो पूछने के बाद उन्हें पता चलता है कि पॉपवर्थ के पास से कुछ तो हमें पैसा आ सकता है। और वो जब ऐसे बोल रहे थे तभी आ, उनको लग रहा था कि जब वो घर छोड़ेगी तो वो कार्ड्स भी ये दे देगी करके। तो एलिज़ा बोलती है कि मैंने दुकानदार से पूछा था, पॉपवर्थ है, उसकी वाइफ है, उसके दो सिस्टर्स है, उसका एक जर्मन शेपर्ड है, फ्रेंड है, और एक नहीं इलेवन उसके चिल्ड्रंस है। तुम समझ सकते हो टोटल सिक्सटीन पर्सन्स है और फोर्टी एट कार्ड्स हमको उन्हें देने पड़ेंगे। और रूल क्या है मैं अभी भी नहीं समझ में आया। तो एलिज़ा को बोलते हैं कि एलिज़ा तुम्हें फोर्टी एट वहाँ पे अब देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सुनो, हम्म, मुझे लग ही रहा था कि तुम ऐसे कुछ तो करोगे करके इस टाइम पे, ऐसे वो बोलती है। तो बैरी जो है वो बोलते हैं कि हम्म, देखो पॉपवर्थ रियल में है, अगर उन्हें मैरिड ही मैरिज ही करना था this year, और ये देखो इतने सारे इलेवन बच्चे, ये ऐसे कोई करता है क्या? हम्म, एक हाउस ऑफ उन्हें अपने हाउस पे बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी रीज़न दे दो। इलेवन चिल्ड्रन है, ये क्या बात हुई? तो एलिज़ा बोलती है हाँ बराबर है, हाँ तो ठीक है, कोई भी हमें कॉल नहीं करेगा। तो एलिज़ा बोलती है क्यों, हू सेड, ऐसे कौन बोला? हम्म, मैं तो अभी अपने आप को हैप्पी फील कर रहा हूँ।
About a year ago, Eliza and myself had a little difference of opinion. I mentioned to her that we had no visiting cards.
Of course not.
She said.
I should not dream of such a thing.
She spoke a little angrily. I answered, I do not intend to go without visiting cards another day.
What's the use? We never call on anybody, and nobody ever calls on us.
I shall order fifty of each sort from Amrod's this morning, I said.
Then that makes a hundred cards wasted.
Either you cannot count, I said, or you have yet to learn that there are three sorts of cards used by married people: the husband's card, the wife's card, and the card with both names on it. I just walked straight out of the house, went down to Amrod's and ordered those cards. When the time comes for me to put my foot down, I can generally put it down as well as most people. Amrod printed the cards while I waited. The cards looked very well as they were, a little plain and formal perhaps, but very clean, except in the case of a few where the ink was not quite dry, and very satisfying to one's natural self-respect. That evening I took a small box and packed in it very carefully some of the nicest flowers from the garden and one of our cards. On the card I wrote, With kindest love from, just above the names, and posted it to Eliza's mother. So far was Eliza's mother from thinking that the money for the cards had been spent unnecessarily, that she sent Eliza a present of five shillings, and a parcel with three pounds of veal and a nice apron. I only mention this little happening to show whether, in this case, Eliza or I was right. I put a few of the cards in my pocket, and the rest were packed away in a drawer. A few weeks afterwards, Eliza told me that number fourteen in our road had been let to some people called Popworth. That must be young Popworth who used to be in our office, I said. I heard that he was going to be married this year. You must certainly call and leave cards.
Which sort and how many?
Leave enough. Say one of each sort for each person in the house.
How am I to know how many persons there are?
See if they get their provisions from the same shop as ourselves, and if so, ask the shopkeeper. On the following day I said that I thought that Popworth must have come in for some money, to be taking so large a house, and I hoped she had left the cards.
I asked the shopkeeper, and he said there was Popworth, his wife, two sisters, a German friend, and eleven children. That means sixteen persons and forty eight cards altogether. You see, I still remember your rule.
My dear Eliza, I said, you ought not to have left forty-eight at once.
Oh, do you expect me to keep running backwards and forwards, leaving a few at a time?
But, good heavens, that Popworth can't be my Popworth. If he's only married this year, he can't in the nature of things have got eleven children. And a house like this can't call on a house like that unless there is some reason for it.
That's what I thought.
Then why in the world did you call?
I didn't. Who said I did?
I began to feel a little happier.